हेलो फ्रेंट, वेलकन टू माई चैनल, मैं हूँ आपका होस्ट और दोस्ट आमित कुमा सिंग आज मैं आपको एक FMCG की नंबर वन कमपनी बताऊंगा, निप्टी फिप्टी का स्टॉक बताऊंगा जिसमें आप सभी लोग को पैसा लगाना ही चाहिए, आप लोग भाई अगर 20-30 साल के इंवेस्मेंट कर रहे हो, इस मार्केट ने पैसा लगा रहे हो, इस कमपनी का अपनी फॉट्फोलियो में जगा देना, निप्टी फिप्टी का स्टॉक है भाई, पियोर मल्टी बैस्ट खरीद के रख लो, आप लोग की लाइब बन जाएगी, इस कमपनी में आप मंधली बेस आईपी कर सकते हो, लमसमी पैसा लगा सकते हो, जो करना है भाई, करो लेकिन इस कमपनी का अपनी फॉट्फोलियो में जगा देना, क्वालिटी कमपनी का भाई, सेर खईदोगे ना, तो आज नकल ओग कमपनी आपको रिटन बना के देगा ही, कोशिस कीजिए, क्वालिटी कमपनी पैसा लगाने का, आलतु फालतु भाई, कमपनी पैसा लगा के, कोई फायदा नहीं, सिर्फ और सिर्फ समय की बरवादी है, और पैसे की भी, आप लोग का भाई, पैसा बन र देता हूँ, और आप लोग भी, किसी भी कमपनी में, पोजिसन बनाने से पहले, एक उसका फानेसल कंडिसन के बारें, पता कीजिएगा, कमपनी के धन्दे के बारें, पता कीजिएगा, अगर भाई, उस कमपनी का धन्दा अच्छा है, बिजनेस मॉडल बनिया, उनके है, आपको कमपनी का फायदा मिलेगा, तो देखो, नेटसल टार्नुबर सितमबर सेवेंटीं में था, वो 16838 था, सितमबर सेवेंटीं में, और सितमबर नそうそう, 1966 हो चुका है, तो दी से तो बहुत बढेहांस का नेटसलुदा नेटसल टार्नुबर है, हाफ एरली, 16838 से, 1966 66 हो चुका है, टोटल इंकम देखलो, टोटल इंकम है है, हाफ एरली सितमबर 70 पर टोटल इंकम था वो 1715 सितमबर 17 में और सितमबर 90 में देखलो 20293 हो चुका तो भाईया, मुझे इसका नेट्ट अल्ड टोटल इंकम हाफ एरली बहुत ही अच्छे दिखाए ज़रा है आप खुद भी यहां पे देख सकते हो कहीं से भाई कोई दिक्कत नहीं है operating profit देख लो operating profit बे इसका सांधार है हाफ फेरली सितंबर 17 में जो operating profit था वो 3548 था सितंबर 17 में और सितंबर 90 में देख लो 5090 हो चुका है तुदे से तो बहुत बढ़े असका operating profit है हाफ फेरली 3548 से 5090 हो चुका है एविट्टा देख लो भई एविट्टा भी इसका सांधार है हाफ फेरली सितंबर 17 में जो एविट्टा था वो 3865 था सितंबर 17 में और सितंबर 90 में देख लो 5417 हो चुका है तो बढ़े असका operating profit एविट्टा हाफ फेरली बहुत ही अच्छे दिखाए दे रहे है मैं जिती तारिक उफेंड वो कमी होगा profit and loss पर देख लो भई 3643 हो चुका है तो देख तो बहुत बढ़े असका profit and loss पर दिया रहे हाफ फेरली 2536-3643 हो चुका है reported pad देख लो भई reported pad भी इसका सांदर है हाफ फेरली सितंबर 17 में जो पर था वो 2559 था सितंबर 17 में और सितंबर 90 में देख लो 3630 हो चुका है तो भईया मुझे इसका half result बहुत ही अच्छे दिखाए दे रहे मैं जिती तारीक उफेंड वो कमी होगा आप लोग ने खुद देखा कहीं से भई कोई दिक्कत नहीं है अब मैं year to result देख ले रहा हूँ पहले आप half result देख रहे थे भई तो देखो net sales मार्च 15 में था वो 3855 था मार्च 15 में और मार्च 90 में देख लो भई 38224 हो चुका है तो देख से तो पहुत बढ़े आपस का net sales turnover ये टीर वाइज 30805 से 38224 हो चुका है और किसी भी येर में कमी नहीं रहा है जो कि एक बहुत ही अच्छी बात होती है भई positive बात होती है total income देख लो total income इसका सांदर ये टीर वाइज मार्च 15 में total income था वो 31425 था मार्च 15 में और मार्च 90 में देख लो 38888 हो चुका है तो देख से तो पहुत बढ़े आपस का total income इसका ये टीर वाइज 31,424 से 38888 हो चुका है और ये भी किसी येर में कम नहीं रहा है तो भईया मुझे इसका net sale total income इसका ये टीर बहुत ही अच्छे दिखाए दे रहा है आप खुद भी यहाँ पे देख सकते हो अपरेटिंग फ्रॉफिट देख लो भाई अपरेटिंग फ्रॉफिट भी इसका सांदार है ये टीर वाइज मार्च 15 में जो अपरेटिंग फ्रॉफिट था वो 5208.24 ता मार्च 15 में और मार्च 90 में देख लो 8,637 हो चुका है तो देख से तो बहुत बढ़ेटिंग फ्रॉफिट है ये टीर वाइज 5208 से 8,637 हो चुका है और ये भी किसी भी येर में कम नी रहा है जो कि ये पहुत नहीं अच्छी बात होती है बाई पोजिटिव बात होती है इविट्टा देख लो इविट्टा भी इसका सांधार ये टीर वाइज मार्च 50 में जो इविट्टा था वो 5,826.63 था मार्च 15 में और मार्च 90 में देख लो 9,301 हो चुका है और ये भी किसी भी येर में कम नी रहा है तो बहुत ये अच्छे दिखाए जा रहा है और किसी भी येर में कम ही नी रहा है जो कि बहुत ही अच्छी बात होती है बई पॉजिटी बात होती है ऐसी फाइनसल प्रफ़ेंस वाली कंपनी में अगर आप पैसा लगाते हो बई तो आपका पैसा बने गाई तो इस कंपनी का प्रफोली में जगण दीजिए लॉंग ट्रम के लिए जगा दीजिए निप्टी 50 का स्टाक है खरीद के भूल जाईए प्रॉफिट एंड लॉस वे देखलो भाई प्रॉफिट एंड लॉस फॉदियर बेसका सांधर ए ये टियर वाईज मार्च 15 में तो प्रॉफिट एंड लॉस फॉदियर था वो 3650.96 था मार्च 15 में और मार्च 90 में देखलो 6263 हो चुका है तो देख सकतो बहुत थी बढ़िया इसका प्रॉफिट एंड लॉस फॉदियर ए ये टियर वाईज 3650 से 6263 हो चुका है और किसी भी ए येर में कम भी नहीं रहा है जो कि एक बहुत ही अच्छी बात होती है पॉजिटिव बात होती है वाई रेपोर्टेट पाट देखलो रेपोर्टेट पाट भे इसका सांधर ए ये टियर वाईज मार्च 15 में जो पाट था वो 4315.26 था मार्च 15 में और मार्च 90 में देखलो 636 हो चुका है अनुएल एपेस देखलो भाई अनुएल एपेस बे इसका सांधर ए ये टियर वाईज मार्च 15 में जो annual EPS था और 19.95 था मार्च 15 में और मार्च 90 में देख लो 27.88 हो चुका है वे से तो बहुत थी बढ़िया इसका annual EPS से EAT एरबाईज 19 से 27 हो चुका है तो भाया मुझे इसका EAT जो बहुत ही अच्छे दिखाएत रहे हैं तो आप सभी लोग इस कंपनी में दिल खोल के पैसा लगाओ आप अगर 20-30 साल के लिए फोटफोलियो बना रहे हो तो आपके फोटफोलियों भाई इस कंपनी का सेर होना ही चाहिए क्वाइटी कंपनी है खरीद के रख लो आपकी लाइब बन जाएगी एच्वाल का अब में ऑफिसल वेग साइट पे आ चुका हूँ आप सभी लोग एच्वाल को बहुत अच्छी तरह से जानते हो सुबह से साम इस कंपनी का पोड़क्ट यूज करते हो फिर भी आपके पोटफोलियों में एच्वाल का सेर रहता ही नहीं है जब मैं किसी का पोटफोलियों रिवीई करता हो तो मैं देखता हूँ कि ऐच्वाल का सेर तो है ही नहीं उनके पोटफोलियों में कौन सा सेर रहता है महेंदरा और महेंदरा रहता है असो क्लेलेंट रहता है SBI Bank रहता है PNB Bank रहता है Bank of Broder रहता है IDFC First Bank भरभर के पैसे लगाए होते हैं और Yes Bank तो है ही तो भाईया आप लोग ने एक गंदी पोर्टफोलियो बना करें इसलिए आपको रिटर नहीं मिल रहा है मैं आप लोग से बार और बोलता हूं कि Financial के अधारे पैसा लगाई है Financial के अधारे पैसा लगाई है तो आप लोग स्टॉक का प्राइस देखे पैसे लगाते हो तो कहां से रिटर बनेंगे इसमें भाईया आपकी गलती है जिस दिन आप Actual का सेरें पैसा लगाना शुरू कर देंगे यह सब कंपनीए भई जिस दिन आप पैसा लगाना शुरू कर दोगे उस दिन से आप पैसा बनाना भी चालू कर दोगे मेरे कहने का मतलब है इन सब कंपनीओं में अगर आप पैसा लगाते हो भई तो आपका पैसा बने गई इस टॉक का प्राइस देखके आप लोग बिल्कुल पैसा मत लगाईए कमपनी का फैनेसल देखके पैसा लगाईए तभी जाके आप भाई रिटन बना पाऊगे 10-15% ही भाई आपको रिटन अगर बनाना है तो मुचल फर्ण ने पैसा लगाईए या फिर प्रोपर्टी खरीदिये मैं क्या भाई पागल हूँ जो एच्वल फर रिपीटिट वीडियो बनाते रहता हूँ मैं आप लोग के लिटे वीडियो बनाते रहता हूँ मैं चाहता हूँ आप लोग एच्वल फाइसा लगाए और लांग टरम के लिए पैसा लगाए इस कंपनी आपका पैसा 3 साले में डबल हो जाएगा और साथ साथ में डिविडिन्ड गि मिलेगा HL company में किसी ने अगर 12 सल पहले 10,000 पे भे लगाया था ना तो आज उसका 1 कुर्पया बन चुका है एक बर मैं फिर से आप से बोलूँगा आप लोग भाई financial दे के पैसा लगाईए stock का price दे के पैसा लगाने की कोशिस विल्कुली मत कीजिए HL का share भाई आज से 10 सल पहले मैंगा था, 20 सल पहले मैंगा था, 2 सल पहले मैंगा था, 6 दिन पहले मैंगा था, आज भी मैंगा है आने वाले सालों में मैंगा ही रहता, सस्ता नहीं होने वाला है आप किसी भी price में खरे लेंगे तो आपका पैसा बन जाएगा कुछ दिन पहले भाई मैं paid से भी स्टार्ट किया हूँ जिनको भी portfolio create करवाना है वो मुझसे contact कर सकते हैं मैं यहाँ पे contact number दी रखा हूँ टेलिग्राम जॉइन करना चाहते हैं तो टेलिग्राम भी जॉइन कर सकते हैं मैं कोसिस करूँगा भाई आपको अच्छा से अच्छा portfolio बना के देने का contract कीजिए मुझसे paid service चाहिए तो हिंडुस्तान इनिलिवर लिम्टेट अब तक किस टैप से टर्म बना के दे चुका है वो मैं आपको दिखायता हूँ तो देखो यह company पिछले 10 सालों में बहुत अच्छा टर्म बना के दिया है वैल्ट क्रियेट करके दिया है तो देखो 10 साल में 10 है वो 860.70% है जो कि friend बह अब जो भी एक company आपको बहुत बहुत अच्छा टर्म बना के दिया है देख सेकते हूँ एक सो पैसेट पॉइंट सेवंट इनिन पर सेट अने वन यह में देख लो वन यह में 25.94 पर सेट अने सेट अने 14.97 पर सेट अने यह टुडेड में देख लो यह टुडेड में 17.53 पर सेट अने 600 आने 0.76 पर सेट अने तो भी यह यह company 2020 में 17% बना के देचुका है सेट अने 0.76 पर सेट अने वन मंथ में देख लो वह ओन बाल तो भाई है तो भाई आप लोग करते हैं कि आप आप Reliance से वीडियो नहीं बनाते हो, Infosys से वीडियो नहीं बनाते हो, TCS से वीडियो नहीं बनाते हो, तो देखो भाई, ये सभी जो company है ना, Reliance, TCS, Infosys, बहुत एची company है, लेकिन भाईया मैं इस समय खुद ही पैसा नहीं लगा रहा हूँ, इसलिए मैं उस company वीडियो नहीं रहता हो, और भाईया मैं इस company पे 1100 पैसे वीडियो बना रहा हूँ, आज के time में इस stock double हो चुका है, और भाईया मुझे actual एक multi-way stock लगता है, इसलिए मैं इस company वीडियो बनाते रहता हूँ, ये बाते भाईया मैं financial के अधार पे आप लोगो बता रहा हूँ, मन गढ़न बा लगता हूँ.